कथा भाग एक। संध्या का समय हो गया था। सूर्य भगवान अपने सात घोड़ों वाले रथ में बैठकर सारी पृथ्वी को अपनी आखिरी रोशनी देने में लगे हुए थे। उस रोशनी में आकाश के बादलों की शोभा देखते ही बनती थी। शीतल हवा मंद मंद बह रही थी। उस समय मंगलपुर नामक राजधानी की तरफ दो वीर पुरुष बढ़िया और तेज घोड़ों पर बैठे हुए सर पर चले आ रहे थे। उनमें से एक तो स्वयं मंगलपुर के राजा चंद्रसेन थे और दूसरा उनका मंत्री शिशुपाल था। अंधेरा होने से पहले ही वे दोनों राजधानी में पहुंच जाना चाहते थे। वैसे तो प्राय रोज ही राजा अलग-अलग भेष बनाकर राज्य में घूमा करता था और पता लगाता रहता था कि प्रजा दुखी है या सुखी, और पता लगाता रहता था कि प्रजा दुखी है या सुखी। वह लोगों से मिलकर उनका दुख दर्द पूछता था और फिर दूसरे ही दिन उनके कष्टों को दूर किया करता था। यही कारण था कि लोग राजा को बहुत प्यार करते थे। उसका यश और कीर्ति दूर दूर तक फैले हुए थे। उसके राज्य में चोरी चकारी अथवा डाकू लुटेरों का कोई भय न था और लोग चैन की नींद सोते थे। जैसे ही उसे कभी कोई खबर मिलती कि अमुक स्थान पर चोर लुटेरों ने गरीब और असहाय लोगों पर हल्ला बोल दिया है, तो वह खुद पांच सात सिपाहियों को साथ लेकर घटना स्थल पर जा पहुंचता था। उसे देखते ही लुटेरों और डाकुओं के हौसले पस्त हो जाते थे और वे दुम दबाकर भाग उठते थे। ऐसी ही एक खबर राजा को आज सुबह मिली। जैसे ही दूत ने आकर उन्हें बताया कि भोले भाले गरीब किसानों के पशु और संपत्ति को लुटेरे लूट रहे हैं, तो सदा की भांति राजा चंद्रसेन अपने मंत्री शिशुपाल और दस एक सैनिकों को लेकर वहां पहुंच गए और उनके दांत खट्टे कर दिए। उन्होंने सैनिकों को उनकी देखभाल के लिए वहीं छोड़ दिया और फिर मंत्री सहित वापस चले आए। वह और मंत्री इस समय राजधानी से कोई पांच मील ही दूर रह गए थे। दोनों के घोड़े सरपट भाग रहे थे। इतने में घोड़ों ने हिनहिनाना शुरू किया और एकाएक रुक गए। दोनों घोड़ों ने अपने सामने के पैर उठा लिए और फिर जमीन पर उन्हें जोर जोर से पटकने लगे। राजा और मंत्री के एकाएक कुछ समझ में नहीं आया। उन्होंने चौकन्नी दृष्टि से इधर उधर देखा। उसी समय सामने के रास्ते पर उन्हें एक बड़ा नाग फैला हुआ दिखाई दिया। उसका दिव्य मणि मुख से निकलकर बाहर पड़ा हुआ था। नाग को देखते ही चंद्रसेन ने सहानुभूति प्रकट करते हुए कहा, अरे रे, दिव्य मणि धारण करने वाले नागलोक के इस वीर नाग की ऐसी दुर्गति, उसकी यह करुणाजनक मौत, किस दुष्ट ने इसे मारा होगा? हाँ महाराज, अपने राज्य की धरती पर आज यह पाप हुआ है। आज तक ऐसा नहीं हुआ, मंत्री ने शोक प्रकट करते हुए कहा। हाँ शिशुपाल, यह तो वास्तव में बुरा हुआ। अब हम क्या करें? राजा ने चिंतित होते हुए पूछा। और कोई उपाय नहीं है, हमें इसे जीवन दान देकर पुण्य प्राप्त कर लेना चाहिए। महाराज, आपको संजीवनी विद्या आती है, यह उपयुक्त अवसर है। आपको इस विद्या का चमत्कार देखने का मौका नहीं खोना चाहिए। राजा चंद्रसेन गंभीर बने हुए सोचते रहे। फिर बाद में बोले, मगर शिशुपाल, यह विषधारी नाग है, इसे तो लोग मारने में ही पुण्य समझते हैं, फिर क्या ऐसे प्राणी को संजीवनी से जीवित करना अच्छा होगा? मंत्री शिशुपाल ने तत्काल कहा, महाराज, भगवान शंकर ने भी एक राक्षस को जीवित करने के लिए संजीवनी मंत्र काम में लिया था। देवपुत्र को पुनर्जन्म देने से तो उन्हें काफी दुख भोगना पड़ा था। इसलिए महाराज, जिसे हम दुनिया में अच्छा समझते हैं, वे विश्वासघाती और बुरे होते हैं। यदि जो बुरा हो उसे समय पर जीवन दान दिया जाए तो बड़ा पुण्य मिलता है। यह बड़े बड़ों का अनुभव है। मेरी समझ में तो यही आता है कि अगर इस समय आप संजीवनी मंत्र का प्रयोग करें तो ऐसी कोई बुरी बात नहीं। आपके मंत्र के प्रभाव से आपकी खुद की आत्मा कितनी खुश होगी, यह एक बार आजमा कर तो देख लीजिए। मंत्री शिशुपाल के इस आग्रह के नीचे राजा दब गए। कुछ देर वह मन ही मन सोचते रहे। अंत में उन्हें मंत्री की बात जच गई। वह तत्काल घोड़े से नीचे उतरे और नाग के पास जा पहुँचे। उनके साथ साथ मंत्री भी घोड़े से नीचे उतर गया और उनके पास जा खड़ा हुआ। राजा संजीवनी मंत्र को कुछ दूरी पर खड़े होकर पढ़ने लगे, परंतु बार बार प्रयोग करने से भी उस मरे हुए नाग में कोई हरकत पैदा नहीं हो रही थी। खूब कोशिश करने पर भी वह नाग नहीं जीवित हो रहा था। राजा मन ही मन बड़ा चकित हुआ और उसके साथ ही उन्हें खुद पर क्रोध आने लगा। मेरा यह मंत्र क्यों नहीं चल रहा? आज मेरा मंत्र कारगर क्यों नहीं हो रहा? आज ऐसी क्या खास बात है? राजा मन ही मन दुखी हो उठा। शिशुपाल ने कहा, महाराज, आपके मंत्र का कोई असर दिखाई नहीं दे रहा है। इससे यह प्रकट होता है कि आपके गुरु ने आपको झूठा मंत्र सिखाया है। ऐसे झूठे गुरु का क्या विश्वास? नहीं नहीं शिशुपाल, ऐसा नहीं है। मेरे गुरु पर और इस मंत्र पर कभी अविश्वास मत करो, तुम्हें पाप लगेगा। राजा ने क्रोधित होते हुए कहा।
फिर किस तरह विश्वास करूँ महाराज, आप खुद ही देखिए। फिर किस तरह विश्वास करूँ महाराज, आप खुद ही देखिए। नाग अभी तक जीवित नहीं हो सका। राजा के हाड़ जल गए। उसने कहा, मैंने इस काम को जानबूझकर पूरा करना स्वीकारा है तो मैं इसे पूरा किए बिना चैन नहीं लूँगा। थोड़ा रुको, अगर इस सर्प पर संजीवनी का प्रभाव नहीं पड़ा तो मैं दूसरा मंत्र शव प्रवेश काम में ले लेता हूँ। तुम देखोगे कि इस मंत्र का कैसा चमत्कारी प्रभाव होता है। फिर तो तुम मान जाओगे ना कि मेरे गुरु में कितनी सच्चाई और बल है। राजा ने गर्व से कहा। मंत्री शिशुपाल ने बात को पलटते हुए कहा, जाने दो महाराज, बेकार क्यों पीछे पड़े हुए हो? चलो छोड़ो इस काम को। रात हो रही है, अंधेरा होने से पहले ही राजधानी पहुँचना है। नहीं नहीं, यह नहीं हो सकता। राजा जोश में बोल पड़े, तुम मेरे देह संभालो, मैं अपनी आत्मा इस भुजंग के शव में डालता हूँ। तो मैं यह भुजंग अभी थोड़ी देर बाद जीवित दिखाई देगा। जैसे ही यह चलने फिरने लगेगा, वैसे ही मैं जल्दी से मेरी आत्मा दोबारा मेरे शव में डाल दूँगा और मैं वापस जीवित हो जाऊँगा। इस काम के करते ही हम राजधानी चलेंगे। शिशुपाल को राजा का कहना मानना पड़ा। राजा चंद्रसेन ने शव प्रवेश मंत्र का जाप शुरू कर दिया। धीरे धीरे राजा का खुद का शरीर ढीला और निर्जीव पड़ने लगा और थोड़ी ही देर में उसका शरीर शव बन गया और वह मरा हुआ भुजंग जीवित होकर हरकत करने लगा। थोड़ी देर में उसने ज़ोर से अपना फन उठा लिया। उसी वक्त जैसे ही राजा की आत्मा भुजंग में प्रवेश हुई, वैसे ही मंत्री शिशुपाल ने अपनी आत्मा राजा के शव में डाल दी और अपने शव के तलवार से कितने ही टुकड़े कर डाले। नतीजा यह हुआ कि राजा की आत्मा अब सर्प के शव में थी और मंत्री की आत्मा राजा के शव में। राजदेहधारी मंत्री ज़ोर ज़ोर से हंसा, कहने लगा, राजा, आज तक मैं ऐसे ही मौके का रास्ता देख रहा था। आज कितने साल बाद मेरी वह इच्छा पूर्ण हुई है। आज मुझे राज वैभव भोगने का सुख मिला है और तू यहाँ से जाकर जंगल में या किसी नागलोक में वहाँ के सुख भोग, चल निकल यहाँ से। बात सुनते ही सर्प देहधारी राजा ने ज़ोर के गुस्से में फुफकार भरी। उसने फुफकार मारी, दुष्ट, तूने मेरे साथ छल किया है, लेकिन देखना कि मैं इस विश्वासघात का बदला अपने विषधारी दांतों से लेकर रहूँगा। नीच, तो देखना कि मैं दंड देकर मेरा शव वापस लूँगा।
मैं देखता हूं कि तो किधर बचकर जाता है। शिशुपाल क्रोध से भरकर चिल्लाया, देख, एक इंच भी आगे बढ़ने की या फन उठाने की कोशिश मत करना, वरना इस तलवार से अभी तेरी गर्दन उड़ा दूंगा। मैं तुझे जीवन दान दे रहा हूं, इसे अपना भाग्य समझ और यहां से चला जा। सर्प देहधारी राजा गुस्से से अपने फन को जोर जोर से जमीन पर मारने लगा। शिशुपाल जोर से हंसा, सुन, तो समझता था कि सिर्फ तुझे ही संजीवनी मंत्र आता है। यह तेरी भूल थी, मुझे भी वह विद्या कम नहीं आती। जिस समय तू सर्प पर यह मंत्र फूंक रहा था, उस समय मैं उसका विपरीत मंत्र पढ़ रहा था। यही कारण था कि तेरा मंत्र नहीं चल सका। हालांकि तूने लाख कोशिशें की। शिशुपाल फिर खिलखिलाया। सर्पदेहधारी राजा रह रहकर फन पटकने लगा और गुस्से से जोर से चीखा, नीच विश्वासघाती, मैं तुझे ऐसा नहीं समझता था। शिशुपाल राजा की देह में से खिलखिलाते हुए बोला, और तू यह भी समझ बैठा था कि बस तुझे अकेले को ही शव प्रवेश का मंत्र आता है। यह भी तेरी भयंकर भूल थी। जिस समय तेरे गुरु अलकानंद तुझे मंत्र सिखाते थे, उस समय मेरे पिता मुझे उस गुप्त जगह ले जाया करते थे। इसलिए वह मंत्र जिस तरह मेरे पिता को मालूम था, उसी तरह मुझे भी मालूम हो गया है। मुझे भी वह दोनों ही विद्याएं उतनी ही आती हैं जितनी तुझे, और शायद तुझसे ज्यादा मुझे आती है, क्योंकि मंत्री पर राजा की अपेक्षा सरस्वती की कृपा अधिक रहती है। जा, अब अपने रास्ते लग। नागराज ने भीतर ही भीतर तड़पते हुए थोड़ी देर सोचा कि बेकार में इस दुष्ट की तलवार से बुरी मौत मरने की अपेक्षा किसी भी हाल में जीवित रहना कहीं अच्छा है। इसलिए यह सोचकर वह गुस्से से फन पटकते हुए पास ही घास में घुसता हुआ चला गया। रास्ते भर उसकी आत्मा शिशुपाल को कोस रही थी। कपटी, नीच, इस दुष्ट कर्म का फल तुझे एक ना एक दिन भोगना पड़ेगा। यह आवाज उस जंगल में काफी देर तक गूंजती रही और फिर धीरे धीरे विलीन हो गई। राजा की देह धारण किए हुए मंत्री शिशुपाल घोड़े पर बैठकर राजधानी की तरफ बढ़ रहा था। वह मन ही मन बड़ा खुश था। उसके दिमाग में तरह तरह के विचार उठ रहे थे। वह सोच रहा था कि उसने अपनी चाल के द्वारा राजा को अपने रास्ते से सदा के लिए हटा दिया है। अब कोई बाधा नहीं आवेगी। अपना शेष जीवन वह अब राजा बनकर सुख और ऐश्वर्य से गुजारेगा। इतना बड़ा मंगलपुर का साम्राज्य उसके हाथों में होगा।
एक एक बच्चा अब उसके इशारे पर नाचेगा, चारों ओर अब उसकी तूती बोलेगी। इतनी मीठी कल्पनाओं में उसे बड़ा सुख मिल रहा था, मानो सारी पृथ्वी की खुशियां उसे मिल गई हों। घोड़ा तेज दौड़ते जा रहा था। राजा के रूप में मंत्री ने एक हाथ से दूसरे घोड़े की भी लगाम पकड़ रखी थी। पृथ्वी पर चारों ओर अब अंधेरा फैल चुका था। नीले नीले प्रकाश में तारे चमक रहे थे। शिशुपाल घोड़े पर तेजी के साथ राजधानी की तरफ बढ़ता जा रहा था। चारों जंगल में साए साए की आवाजों में उसे अपने दिल की धड़कन साफ सुनाई दे रही थी। धीरे धीरे वह संगदिल मंत्री राजा बनकर राजधानी में प्रवेश कर गया। तोप की सलामी दी गई। उसने फौरन हाथ ऊंचा करके सबको रोकते हुए कहा, आज बड़े दुख की बात है। मैं और मंत्री शिशुपाल लुटेरों को खदेड़कर वापस राजधानी लौट रहे थे। रास्ते में खंडाले के घने जंगल में पहुंचते ही एक खूंखार बड़े शेर ने अचानक छलांग लगाकर शिशुपाल को चीर दिया। भाग्य से मैं उसके पंजे से किसी तरह निकलकर बचकर आया हूं। मैं बहुत घबरा उठा हूं। मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा। इस अचानक संकट से और शिशुपाल इस तरह करुणाजनक मौत से मेरा मन दुख से भर उठा है। आज से दस दिन तक सारे राज्य में शोक मनाया जाएगा। फौरन झंडों को झुका दो और खजाने से सौ सोने की मोहरें शिशुपाल के शोकग्रस्त परिवार को मेरी ओर से दे दो। शिशुपाल ने बिल्कुल राजा चंद्रसेन की आवाज में नाटक करते हुए अपना दुख प्रकट किया। शरीर पर राजा के वस्त्र थे ही, किसका फिर कोई शक हो सकता था। उस दुष्ट शिशुपाल ने बाद में भारी कदमों से महल में प्रवेश किया। मंत्री की इस अचानक मृत्यु का शोक समाचार चारों ओर फैल गया। महल पर झंडा झुका दिया गया। राजदूत, दास दासियां और सारे राज दरबारी शोक में डूब गए। जैसे ही शिशुपाल ने राजमहल में कदम रखा, वैसे ही रानी कंचना स्वर्ण थाल लेकर आरती उतारने सामने आई, परंतु राजा ने उसे रुकने का इशारा किया। रानी कंचना भारी कंठ से बोली, महाराज ज्यादा दुखी मत होइए। शिशुपाल ने राजा की आवाज में दुख प्रकट करते हुए कहा, मेरा प्यारा मंत्री ऐसे बेमौत मरा है और तुम कहती हो कि मैं दुखी ना हूं। रानी कंचना ने समझाया, शांत हो जाइए महाराज, दुख आज किसको नहीं है। भगवान ने आपके प्राण बचाए, मेरा सुहाग बना रहा। भगवान के बड़ी आभारी हूं। मुझे आरती उतारने दो। नहीं, अभी मेरा चित्त ठीक नहीं, अभी मुझे अकेला रहने दो। इतना कहकर शिशुपाल चुपचाप राजा के कक्ष में चल दिया। उसने रानी कंचना की विनती सुनी अनसुनी कर दी।
रानी कंचना हार कर चुपचाप अपने कक्ष लौट आई। राजा के शौक से उसका दिल भी भर उठा। आधी रात का समय था। रानी अपने पलंग पर लेटी हुई थी। कमरे में हल्की रोशनी फैली थी। सोने से पहले उसने भगवान की प्रार्थना की और थोड़ी देर बाद उसकी आंख लग गई। आधा घंटा भी नहीं बीता होगा कि अचानक उसके कानों में आवाज आई, कंचना, यहां से उठकर जल्दी कहीं दूर निकल जा, तेरा सुहाग खतरे में है। तेरा पति दिखाई देने वाला राजा देहधारी यह शैतान शिशुपाल है, राजा चंद्रसेन नहीं। इस दुष्ट कपटी ने तेरे सुहाग को धोखा देकर यह राजदेह धारण की है। यह जो कुछ कर रहा है सब नाटक है। तेरा पति राजा अदृश्य रूप में बहुत ही दुख से तुझे यह संदेश दे रहा है। वह इस समय सर्प के देह को धारण किए हुए है। धीरे धीरे तुझे सारी घटना मालूम हो जाएगी। अभी तू उठ और फौरन यहां कहीं दूर निकल जा। इसी नीच ने तेरे राजा के साथ बड़ा धोखा किया है। आगे की चिंता छोड़, समय आने पर सब कुछ ठीक हो जाएगा। तब तक तपस्या कर और भगवान का नाम ले। रानी कंचना एकदम नींद में हड़बड़ा कर उठी। उसका सारा शरीर पसीने से भीगा हुआ था। उसने इधर उधर नजरें दौड़ाई, पर कहीं कोई नजर न आया। कमरे में शांति थी, दीपक जल रहा था, कहीं कोई भी परिवर्तन न था। उसकी सांसें तेजी से आने जाने लगी। उसे कुछ नहीं सूझ रहा था। थोड़ी देर बाद वह तेजी के साथ उठी और पड़ोस के कमरे में जाकर उसने अपनी एक विश्वास पात्र दासी चंचला को धीरे से उठाया और उसके कान में कुछ कहा। थोड़ी देर बाद वे चुपके से अपने जरूरी वस्त्राभूषण इत्यादि लेकर भरी रात में राजमहल के पिछवाड़े के रास्ते से निकल गई। चारों ओर अंधेरी रात का सन्नाटा छा रहा था। सारा राजमहल नींद में सोया पड़ा था। कहीं दूर किसी के खांसने की आवाज सुनाई दी और एक कुत्ता भौंका। मित्रों, क्या होगा रानी का और नाग का क्या होगा? कहानी में बने रहें। Dev Vaani चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।